ओ महालक्षने नमः आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि घर के आसपास दिवाली के दिन या रात में कभी भी कुछ जीव जन्तू आपके घर के आसपास या घर के अंदर दिखें तो ये समझिये कि आपके घर में माता लजमी का आगमन हो चुका है और साल भर आप के घर में धन की कमी नहीं होगी तो उसमें सबसे पहला जीव है छिपकली घर की दिवारों पर अक्सर जो है छिपकली को चलते हुए गुंते फ्रिटे देखा जाता है लेकिन सकुन साष्ट्र के अनुसार घर के अंदर दिवाली के दिन में या रात में छिपकली देखना ब दूसरा जीव है बिल्ली अगर दिवाली के दिन या रात बिल्ली घर में आ जाए तो उसे भगारा नहीं चाहिए क्योंकि इसे माता लच्मी के आगमन का सूचक माना गया है तीसरा जीव है उल्लू अगर आपको कहीं भी घर के अंदर या बाहर उल्लू दीख जाए ये समझिए आपके घर में लच्मी का आगमन हो चुका है चवथा जीव है चचुन्दर अगर दिवाली के दिन आपको चचुन्दर दीख जाए तो ये जी सदाश्ते जा रहा है उसे जाने दीजिए इसका मतलब ये है कि ये चचुन्दर जो है अपने साथ आपके घर में धन की व्रिदी करने वावा है जैमाल अच्मी ओमाल अच्मी नमहाँ